हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैं bcom और BBA स्टूडेंट से बात करना चाहूँगा। अब मैं यहाँ पे कोई ज्ञान की बात करने नहीं जा रहा हूँ, आपके साथ कुछ ऐसी प्रैक्टिकल और लॉजिकल बात करने जा रहा हूँ जो आपको समझ में आएगी और शायद आपको मोटिवेट कर दे कि आप bcom और BBA को जिस एंगल से देखते हैं उस एंगल से देखना बंद कर दें। सबसे पहले एक चीज़ समझिए, आज के टाइम पे इंडस्ट्री पैटर्न जो है ना वो बहुत चेंज हो रहा है। मैं आपको बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ। बड़ी बड़ी कंपनीज जो है instead of hiring the professionals वो आजकल ग्रेजुएट्स को हायर कर रही हैं, उनको ट्रेनिंग दे रही हैं और उन्हें उस लेवल पे लेके आ रही हैं कि वो प्रोफेशनल्स को जो क्वालिटी है उसको मीट कर पाए। उसकी रीज़न क्या है? उसका रीज़न सबसे बड़ा ये है, एक तो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से कॉस्ट कटिंग होती है कि प्रोफेशनल हायर करेंगे तो ऑब्वियसली उसकी कॉस्टिंग बहुत हायर साइड होगी, अनटिल अनलेस वो स्टैच्यूटरी रिक्वायरमेंट ना हो, लाइक सीए अपॉइंट करना जरूरी है तो that's a separate issue. But for the day to day working what they are preferring, graduates hire किया जाए, उनको ट्रेन किया जाए, उसको उस लेवल पे ले जाए। इससे फ़ायदा क्या है, कंपनीज को कॉस्टिंग कम आती है। सेकंड, वो अपने हिसाब से अपने स्टाफ को जो है ट्रेन कर पाते हैं। और एक ये जो नया पैटर्न इंडस्ट्री के अंदर आ रहा है, इसकी वजह से ग्रेजुएशन को लेके एक नया स्कोप जो है बिल्ड हो रहा है, लेकिन ये इतनी आसानी से आपको नहीं मिलने वाला है। इसके लिए ऐसा नहीं है कि कोई भी ग्रेजुएशन कंप्लीट करेगा और उसको जॉब लग जाएगी। कुछ बेसिक चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, लाइक like, कम से कम आपका 70% मार्क्स जो आपकी मार्कशीट के अंदर है वो दिखने चाहिए, तभी जाके आप उस तरह की जॉब के लिए प्रिपेयर होते हैं। सेकंड, कुछ बेसिक स्किल्स आपके अंदर होने बहुत ज़रूरी हैं। बेसिक स्किल्स लाइक आपको वर्ड आना चाहिए, पावर पॉइंट आना चाहिए, एक्सेल आना चाहिए, इंग्लिश राइटिंग स्किल्स ठीक ठाक होने चाहिए, बहुत अच्छे ना हो लेकिन एटलीस्ट ठीक ठाक होने चाहिए। एक टाइपिंग स्पीड आपकी मिनिमम होनी चाहिए। ये एक अदर स्किल्स हैं जो एक्सपेक्ट किए जाते हैं कि आप ग्रेजुएट आपने की है, आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया तो ऑब्वियसली ये सब आपके अंदर होना चाहिए। तो इंडस्ट्री आजकल ग्रेजुएशन को उस एंगल से नहीं ले रही, उनका जो एक नज़रिया है बदलता जा रहा है, जिसकी वजह से ग्रेजुएशन जो स्टूडेंट हैं उनका स्कोप डे टू डे बढ़ता जा रहा है। तो इस चीज़ को आप समझने की कोशिश करिए, बट उसमें 70% और ये कुछ बेसिक चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। अब इसके बाद हम कैसे पढ़ाई करें, सबसे बड़ी चीज़ ये आती है। तो देखिए, आप ग्रेजुएशन के अंदर कोई भी यूनिवर्सिटी उठा लीजिए, मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ के अंदर पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चंस जो होते हैं वही रिपीट किए जाते हैं। इवन सीए एग्जाम्स में आप पिछले पंद्रह साल के पेपर कर जाओ, आप पास हो जाओगे, तो ये तो ठीक है, वो एक इतना प्रोफेशनल टफ एग्जाम माना जाता है। अगर वहाँ ये अप्रोच चल रही है तो bcom और BBA के अंदर आप पास्ट एग्जामिनेशन पेपर्स करिए पिछले पाँच से दस साल के, आपको अपने आप दिखेगा कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा और आप देखेंगे कि उन पाँच से दस साल में कुछ तो ऐसे पेपर हैं, क्वेश्चंस हैं, सपोज सेवेंटी फाइव मार्क्स का पेपर है तो यू विल सी कि चालीस से पैंतालीस नंबर के जो पेपर है वो तो फिक्स है कि सिमिलर टाइप के क्वेश्चन ही आते हैं हमेशा।
जैसे अगर आप फाइनेंशियल अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर दिल्ली यूनिवर्सिटी की अगर मैं बात करूँ तो डिसोल्यूशन के अंदर पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन का या इक्वेशन बेस्ड इंसॉल्वेंसी का क्वेश्चन इन दोनों में से एक आना ही आना है। तो इस तरह का कुछ ना कुछ आपको कॉमन पैटर्न दिखेगा, तो उनको आइडेंटिफाई करिए और उन पे सबसे ज़्यादा फोकस करिए। यही एक सिंपल सी अप्रोच है जिससे आप ग्रेजुएशन के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। और जो C A, C A, C M A साथ में कर रहे हैं उनको तो मैं ये कहूँगा अपने कॉमन सब्जेक्ट्स को आप आइडेंटिफाई करो जो आपके साथ ग्रेजुएशन में कॉमन है, उनके ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करो क्योंकि वो आपकी डबल जगह हेल्प करते हैं। तो BCom BBA स्टूडेंट्स अपना पढ़ने बैठ जाएं, इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाएं। इस वीडियो को अपने हर उस दोस्त के साथ शेयर करें जो BCom या BBA कर रहा है। और अगर इस चैनल पे आपकी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।